जब मैं यहाँ पे आए थे 85 केजी मेरा वेट था।
हाँ।
और यहाँ पे आने के बाद मेरा सी एच एम हमको हलवाई बोलता था कि तुम हलवाई है, तुमसे ट्रेनिंग नहीं होगा, गेंडे जैसा होके आया है, ये क्या है, फौज के लायक फिट नहीं है।
हाँ। तो राम राम, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, जहाँ होंगे मस्त होंगे। दोस्तों आज मेरे साथ दो दोस्त हैं और इसमें से एक आपको एक तस्वीर भी डाले थे जब स्टार्टिंग का हमारा ट्रेनिंग था और हम लोग साथ में आए थे, हम और ये साथ में आए थे। और बाकी वो मेरा बड़ी है, बड़ी मतलब कि एक ही स्टेट के हम लोग हैं, एक ही जगह के, धनबाद के ही हैं। तो आइए इन सब से भी जानते हैं कि इनका ट्रेनिंग कैसा गुजरा है और जब हम लोग साथ में स्टार्ट किए थे, साथ में आना हुआ था हमारा और जाना, और सौभाग्य की बात यह है कि हमारा जाना भी जो है कि वो साथ में ही होगा हम तीनों का। तो अब ये बताइए आप सभी कि ये जो चौवालीस वीक का ट्रेनिंग आप सभी का गुजरा है, ये कैसा गुजरा है?
उससे पहले आप सभी के लिए एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन, जो भी कैंडिडेट SSC GD exam की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए मार्केट में एक नई बुक लॉन्च हो चुकी है जो कि Chakshu प्रकाशन की तरफ से है। इस बुक की अगर खासियत की बात करें तो इसमें आप लोगों को साढ़े सात सौ से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न देखने को मिलेंगे और इसमें आपको चैप्टर वाइज आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इसी में आपको reasoning, SAMANYA GYAN, Hindi की भी आपको बुकें मिल जाएंगी Chakshu प्रकाशन की तरफ से, जिसे आप लेकर अपनी तैयारी को और भी मजबूत कर सकते हैं। यदि आप इस बुक को परचेज़ करना चाहते हैं तो नीचे इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप जाके इसे FLIPKART, AMAZON से परचेज़ कर सकते हैं।
मेरा ट्रेनिंग बहुत कठिन से गुजरा है।
हाँ।
बारह बजे फॉलिंग, दो बजे फॉलिंग, तीन बजे फॉलिंग, और यहाँ से जाना भी हम लोग का साथ ही होगा।
हाँ।
ट्रेनिंग जो भी है बहुत हार्ड होता है I T B P का।
हम्म।
जब इन किए थे गेट के अंदर तो वहाँ से दौड़ के बैरक तक आए थे।
हम्म।
उस दिन से आज तक दौड़ते ही हैं, दौड़ कभी बंद नहीं हुआ।
हाँ।
हर सप्ताह बी पी टी पी पी टी होता था।
यहाँ तो आ, वो भी टैगलाइन में लिखा हुआ है कि दौड़ चाल यहाँ का फैशन है, तो फैशन को अपनाना है। ये तो हर ट्रेनिंग सेंटर का होता है। और जैसे कि भाई बता रहे हैं कि ट्रेनिंग बहुत ही कठिन गुजरा है, ऐसा कठिन नहीं है, आ, वो हमारे लिए ही था जो भी था कि अगर आप फिज़िकल नहीं करेंगे ठीक से तो आप जो यहाँ पे मापदंड दिया गया है फिज़िकल स्टैंडर्ड का, उसको आप पूरा नहीं कर पाएंगे। और उज्जवल आप बताएं कि आपका ट्रेनिंग कैसा गुजरा है चौवालीस वीक का?
मेरा ट्रेनिंग बहुत ही अच्छा गुजरा है, क्योंकि मेरा फिजिकल पहले से ही थोड़ा सा अच्छा था, यहाँ और भी अच्छा बन गया।
हम्म। हम्म।
हमको पता ही नहीं चला कि चौवालीस वीक कब बीत गया, कब हम आए थे। हमको ऐसा लग रहा है कि हम कुछ दिन पहले ही आए थे और अभी इतना जल्दी हम लोग जाने वाले हैं।
हम्म।
पी ओ पी हो गया हमारा, हमको कुछ पता भी नहीं चला क्योंकि यहाँ पूरा बिजी लाइफ चलता था, टाइम का पता नहीं चलता था कि कब दिन बीत जा रहा है। एक क्लास से दूसरे क्लास जाने में, दूसरे क्लास से तीसरे क्लास जाने में, दौड़ते हुए भागते हुए जा, जाते थे। तो इतना ही करना चाहता हूँ, ट्रेनिंग उतना भी हार्ड नहीं, सिर्फ यहाँ रुकना सबसे मतलब जो रुक जाता है ना करने के लिए, जो ठान लेता है कि हाँ मैं कर लूँगा, उसके लिए ट्रेनिंग कुछ हार्ड नहीं है।
हम्म।
और यहाँ एक होता था कि यहाँ बहुत सारा ऐसा होता कि रात को सोने को नहीं मिलता था, रात रात भर भी ट्रेनिंग चलती थी। फिर अगला दिन सुबह सेम शेड्यूल चल रहा है स्टार्ट हो जाता था कि रात सो या ना सो, लेकिन अगला दिन फिर से आपका शेड्यूल ऑन हो जाता था, आपको फिर वही टास्क मिलता था, टास्क कंप्लीट करना होता था आपको।
और उसी रात में जो जो भी सोने मिलता था दो चार घंटा, उसमें भी कभी कभी ड्यूटी भी आ जाते थे दो घंटे का, तो वो भी हमें पूरा करना होता था।
हाँ।
उसे फुलफ़िल करके हमें जो शेड्यूल जो है कि हमारा साढ़े पाँच बजे से जो फॉलिंग होने का है पीटी का, वो हम साढ़े पाँच बजे से हम जो स्टार्ट कर देते थे।
हम्म। हम्म।
और बताइए और क्या रहा इसमें, कुछ अच्छी बातें बताइए जो कि आप इस ट्रेनिंग के दौरान जो है आप उसको जीवन भर मिस करने वाले हैं।
दे ट्रेनिंग में यह है कि यहाँ के इंस्ट्रक्टर को आप बहुत मिस कीजिएगा कि इंस्ट्रक्टर ने सही बहुत से गाइडलाइन दिए हैं, हमेशा मोटिव कभी भी अपसेट होता घर की याद आती थी तो इंस्ट्रक्टर क्या करते थे कि हमें मोटिवेट करते थे, अपने भा, छोटे भाई जैसा फील करवाते थे कि हाँ कुछ नहीं है ट्रेनिंग, ये ऐसा होता है, सबको याद आती है घर की, लेकिन देश सेवा भी एक मन में ठानना होता है हमें, मतलब बहुत सारे ऐसा चीज़ है। फिर हाँ आरटीसी को बहुत ज़्यादा मिस करेंगे, यहाँ के लोगों को मिस करना करेंगे, यहाँ के दोस्तों को, बडीज़ को, क्योंकि एक बार जो यहाँ से बिछड़ जाते दोबारा मिलने का बहुत कम चांस होता है, साथ में मिल नहीं पाते, कभी इक्का दुक्का मिल पाएंगे बटालियंस में।
हाँ। हम्म। ये तो हमेशा ही होगा ना कि जब भी आप एक इतने थोक में आप 120 लोग के आसपास सबका हमारा बैच है, वो बिछड़ेंगे तो बिल्कुल भी आ, कम चांस है कि आप उसमें से 20 परसेंट को भी एक साथ मिल पाएंगे।
हम्म। हम्म।
कन्हैया जी आप अपना एक्सपीरियंस बताइए, आपको कौन सी ऐसी बातें हैं जो आप हमेशा याद करेंगे ट्रेनिंग के बारे में?
आरटीसी में अगर जो आना चाहते हो ट्रेनिंग करने के लिए तो घर से ही फिजिकल फिट होके आना।
हाँ। हाँ।
जब मैं यहाँ पे आए थे 85 केजी मेरा वेट था, और यहाँ पे आने के बाद मेरा सी एच एम हमको हलवाई बोलता था कि तुम हलवाई है, तुमसे ट्रेनिंग नहीं होगा, गेंडे जैसा होके आया है, ये क्या है, फौज के लायक फिट नहीं है।
हाँ। हाँ। हाँ।
जब मैं यहाँ फिजिकल करने के लिए आए तो रनिंग करवाया तो शुरू में ही हम एक्सीलेंट मार दिए।
हाँ।
सी एच एम हमको देखते ही रह गया कि साला इतना वेट लेके एक्सीलेंट कैसे मार दिया। आज उस दिन से आज तक मेरा फिजिकल वैसे ही रहा, बीच में कभी डाउन नहीं हुआ।
हाँ।
इसलिए भाई ट्रेनिंग टफ है, मानो तो टफ है, नहीं तो टफ नहीं है, मानने के ऊपर है।
अभी आपका वेट कितना हो गया? एटी फाइव के जी आप FIRST में थे।
मेरा वेट अभी साठ के जी हो गया।
साठ की मतलब आप पच्चीस किलो वजन जो है कि आप घटा चुके हैं इस ट्रेनिंग के दौरान, मतलब चवालीस वीक के दौरान।
जी जी।
ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है।
और मेरा इवेंट इवेंट इतना टफ है यार कि देखते रह जाते थे सी एच एम, तारीफ करता आज भी कि ये
हाँ। मतलब विश्वास नहीं हो पाता था उनका कि आपसे जो फिजिकल हो पाएगा और जो भी इवेंट्स है वो क्लियर कर पाएंगे आप।
क्लियर कर पाएंगे।
लेकिन आप अपने दृढ़ संकल्प से या फिर जो भी इच्छा शक्ति से आपने जो है कि वो सारे टास्क को जो है वो पूरा किया है और आप चवालीस वीक का संपूर्ण
पूरा किए। जब रस्सा होता था सी एच एम हमको डेमो टाइप पे निकालते थे बाहर रस्सा करने के लिए कि एटी वन का रस्सा ठीक है।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
लेकिन थोड़ा बहुत गलती होता है सी एच एम बोलता है एक ही चीज़ कि तू आया था हलवाई, जाएगा भी हलवाई, अरे कुछ काम ठीक कर ले।
हाँ।
ये उसका बोलना काम है यार।
तो ये मतलब बोलते ही हैं लोग, अगर नहीं बोलेंगे तो आप उसको काम को ठीक से नहीं करेंगे।
फौज का रूल है, जब तक तो उसके नज़र में फिट है तो फिट है, फिट नहीं है तो अनफिट है।
अच्छा, कुछ ऐसी चीज़ें जो कि आपको हमेशा याद रहने वाली है इस ट्रेनिंग के दौरान, मतलब जो भी ट्रेनिंग के दौरान।
इस ट्रेनिंग के दौरान हमको एक ही चीज़ याद रहेगा कि बारह से दो मेरा फॉलिंग होता था फायरिंग रेंज में बरस के साथ और सेविंग किट के साथ, वहाँ बरस करना है, सेविंग करना है।
हाँ हाँ। हाँ। <laughs> तो ये सब है जो ये ट्रेनिंग का पार्ट था, जो कि ट्रेनिंग का पार्ट है, बहुत सभी के जीवन में ये घटा हुआ कुछ ना कुछ।
ये चीज़ हमको बहुत ज़्यादा याद रहता है।
तो जैसे कि भाई ने एक वाक्य बताया कि ब्रश और
सेविंग किट,
सेविंग किट लेके बैरक से दूर, मतलब कि जो फायरिंग रेंज में उनका फॉलिंग होता था, वहाँ पे उन्हें ब्रश और सेविंग कराया जाता था।
firing range.
और एक और वाक्य भी हमें याद है कि हमारा जब जूते में पॉलिश नहीं हुआ करता था तो इंस्ट्रक्टर ने बोला था कि अपना जूता और पॉलिश ब्रश लेकर आपको ड्रिल ग्राउंड में आना है, वहीं पे बैठ के पॉलिश करना है। जब टाइम भी बताया जाता था हमें कि इतने घंटे आपको मिलेंगे, एक एक घंटे हमें मिलते थे जूते को पॉलिश करने के लिए, और इंस्ट्रक्टर बैठ के खूब जूते को पॉलिश करवाते थे और उसको जो है कि टो को चमकाने का काम किया जाता था।
टाइम भी तो बता दो।
तो उज्जवल, आपके जीवन में भी ऐसा कोई वाक्य है जो आप उसको याद करेंगे?
हाँ ऐसा बहुत से वाक़ये है हम इसी ट्रेनिंग सेंटर में आने से लेके।
हम्म।
पहला तो यह है कि हमारा सी एच एम रात को फॉलिंग करवाते थे और ड्रेस प्रेस करने का डेमो देते थे, फिर जूता पॉलिश करने का डेमो देते थे, फिर पहनावा का डेमो देते थे कि कैसे कपड़े पहनना है।
हम्म। हाँ।
हर चीज़ का मतलब यहाँ एक डेमो मिलता था कि हाँ इस तरह तुमको करना है, या ग्रुप में कैसे चलना है, लोगों के साथ कैसे बात करना है, इंस्ट्रक्टर को कैसे रिगार्ड करना है, सीनियर्स हाँ दस बजे से बारह बजे रात के बीच होता था।
हम्म। हम्म। ये सारा कुछ जो है कि रात में होता था। कितने बजे रात में होता था? हाँ, ये तो जो था ये एक स्पेशल टाइम था फौज का कि 10 से 12 बजे तक, 12 बजे तक इनको जगा के रखना है। मोटिव यही होता था कि 10 से 12 बजे तक इनको जगा के रखना है, 12 बजे तक कम से कम। उसके बाद सोने देना है, 4 घंटे के लिए सोएंगे। अब फौज में 4 घंटे का नींद अगर हो जाता है तो उसको बहुत अच्छा माना जाता है। और इसी में जो 12 बजे तक अगर जागे हैं, उसी के बीच अगर आपका ड्यूटी का पीरियड आया है तो आपको 2 घंटे ड्यूटी भी देना है, यानी 2 घंटे ही आप सो पाते थे। तो ऐसा रहता था हमारा ट्रेनिंग का शेड्यूल। बाकी आप भी आइएगा तो इस माहौल में ढल जाइए, डरना नहीं है। हम भी पहले आए थे तो बहुत डरते थे, लेकिन अब सारा कुछ जो है हम कंप्लीट कर चुके हैं और अभी जो हमारा पीओपी भी हो चुका है। बाकी ऐसे ही आप अपने आप को मोटिवेट रखिएगा और बहुत जल्द आप इस ट्रेनिंग सेंटर में भी आने वाले हैं। बाकी हम लोग मिलते हैं किसी और भी अगले इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।